नमस्कार, आप सबका मेरा YouTube channel palmistry healer में स्वागत है। आज टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर थोड़ा सा मैं आपको बताऊं कि एडवांस पामिस्ट्री होती क्या है, इसकी नींव रखना सिखाता हूं मैं आपको। क्योंकि देखो पामिस्ट्री टीचिंग टीचिंग पामिस्ट्री के तो जो मैं वीडियोस हैं वो तो आते रहेंगे ना आपके पास, वो आप उसे डाउनलोड कीजिएगा, सीखना। लेकिन ये एडवांस पामिस्ट्री जो होती है ये होती क्या है, इसके पीछे राज क्या है, यानी इसके पीछे चिन्ह और रेखाएं होती हैं और फिर उसकी कैलकुलेशंस भी आती हैं। पर लेकिन कुछ चीज़ें मैंने एक एस्ट्रोलॉजी पर एक सीरीज शुरू करी थी, इसकी नींव ना कहीं ना कहीं एस्ट्रोलॉजी के साथ जुड़ी हुई है। ये होती है एडवांस पामिस्ट्री। देखो जैसे आप लोग कुंडली में जो है पूरे खाने बने होते हैं, लगन एक एक से शुरू करते हैं, एक दो तीन, तीसरा खाना, चौथा चौथा हाउस, पांचवा हाउस, ऐसे होता है नहीं होता है? ऐसे ही हथेली पर कहाँ पर होता है, हथेली पर कहाँ पर होता है? जैसे देखो ये हाथ है, ये हाथ है। अब इस जगह पर आपको कैसे पता लगे कि कौन सा कौन सा फर्स्ट हाउस है, कौन सा सेकंड हाउस है, कौन सा थर्ड हाउस है। फिर उसके हिसाब से फिर चिन्ह को समझेंगे, फिर उसके मित्र दोष सम, मित्र जो ग्रह समझेंगे, फिर दुश्मन शत्रु ग्रह समझेंगे, फिर आगे जो है आपको एस्ट्रोलॉजी में जो जिसका जिसको इंटरेस्ट है ना उसे समझ आना लग जाएगा, ओ my God palmistry तो वही चीज़ों को रिप्रेजेंट कर रही है जो कि एस्ट्रोलॉजी को कर रही है। तो अब ध्यान से समझिएगा, बहुत आसानी से समझाऊंगा मैं, बहुत आसानी से। ये सूर्य होता है, ये सूर्य है, ठीक है, ये सूर्य है। ये जो सूर्य है इसे एक एक खाना खाना नंबर एक दे देता हूं, ठीक है। ये देखो सबसे पहले एक ये रेखा बना दी, एक ये रेखा बना दी, एक ये रेखा बना दी, ठीक है। ये प्रधान रेखा हो गई, ठीक है, इसे कहते हैं प्रधान रेखा, ठीक है। मैंने क्या करा, यहां पर एक ये बना दिया, ठीक है। मैंने क्या करा, एक बुध की रेखा बना दी, ठीक है, मैंने एक बुध की रेखा बना दी, बस काम हो गया हमारा, हमारा काम हो गया। ये खाना नंबर एक, खाना नंबर दो, यानी सूर्य खाना नंबर एक, गुरु खाना नंबर दो, house two, house three, Mangal house three, Chandra house number चार, बुध की जो रेखा है ये वाली पाँच, ये पाँच हो गया ना, ऐसे ऐसे एक आपको दिखाने के लिए ये है पाँच। ये वाला एरिया जो होता है ये छः होता है, तो हमने छः डाल दिया, ठीक है, अब हमने यहां सात डाला है, यहां सात डाल देंगे, आठ नौ जहां से रेखा शुरू होती है शनि रेखा, दस जहां पर खत्म होती है, ठीक है, ग्यारह जिसे आप ट्रायंगल कहते हो, बारह जो राहु का एरिया होता है। ये आपने सीख लिया, आपको ये समझ आ गया कि खाना नंबर कैसे चलता है। Is it right? इसका आप एक जगह नोट कर लीजिए, ठीक है। अब इसको समझते हैं कि सर आप मुझे ये बताइए, हम गुरु से अगर शुरू करते हैं, गुरु का चिन्ह क्या है? देखो गुरु का चिन्ह हम ऐसे करके ऐसे भी कर सकते हैं ना, गुरु का चिन्ह ये है, ये चिन्ह तो मिलते ही नहीं है। गुरु का चिन्ह क्या है? स्वास्तिक। स्वास्तिक पे तो गुरु का चिन्ह है। अब गुरु का चिन्ह स्वास्तिक है तो स्वास्तिक बनने के तरीके भी तो बहुत होते हैं, कोई जरूरी है एक तरीके का स्वास्तिक हो? नहीं हो सकता ना। अब देखो ऐसे भी तो बन सकता है स्वास्तिक, मान के चलो एक रेखा ऐसे गई, एक रेखा ऐसे गई, एक रेखा ऐसे करके ऐसे करके ऐसे कर दी, ये भी तो स्वास्तिक ही है। जो चिन्ह बनेंगे ना, जैसे बनेंगे ना, मैं वैसे बता रहा हूं, अगर ये चीजें बनी हुई हैं, ये गुरु का अपना चिन्ह है। अगर ये चिन्ह बनता है पहली बात, या मैंने ऐसे करके ऐसे करके ये करा, ये भी गुरु का चिन्ह है, ये बनने बड़े मुश्किल है, लेकिन नॉर्मली 97% हाथों में कैसी रेखा बनी होती है वो हमें समझने की कला आनी चाहिए ना। तो वो कैसे है? अब पहले ये उतार लिया आपने, ठीक है जी। अब अब हम क्या करते हैं, वो चिन्ह बनाते हैं जो कि आपको मिलेंगे। ये रेखा तो मिल सकती है बिल्कुल, दो खड़ी रेखा तो मिल सकती है सर, ये गुरु का चिन्ह है। दो इकट्ठी खड़ी रेखा गुरु का चिन्ह है, समझते रहो। सूर्य का चिन्ह समझ रहे हो, सूर्य का चिन्ह। अब वैसे ये ऐसे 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 ऐसे, ये भी सूर्य का चिन्ह है, ये भी सूर्य का चिन्ह है, लेकिन मैं आपको अलग-अलग क्यों सिखा रहा हूं, क्योंकि आपको पहले यह तो समझ आ जाए कि ये क्या होता है, ठीक है, ये कैसे बनता है, ये क्या होता है, ये तो समझ आ जाए। ये चीज समझ आ गई। अच्छा, वैसे देखो बुध का जो चिन्ह होता है वो ये, ये और ये होता है। ये मिलना तो बड़ा मुश्किल है सर जी, ये नहीं मिलेगा, ये तो बहुत मुश्किल है चिन्ह। ये अगर ऊपर वाला हटा दोगे ऐसे करके ऐसे करके, तो ये जो शुक्र का चिन्ह हो जाएगा सर, ये भी मिलना बड़ा मुश्किल है।
ठीक है, चंद्र का सर ये या ये, हाँ सर ये तो मिल सकते हैं चंद्र के चिन्ह, हाँ सर। मंगल का ये वाला चिन्ह, ये भी बड़ा मुश्किल होता है मिलना, होता है नहीं होता है। अब मैं वो चीजें बताऊंगा जो कि एक्चुअल में, अब देखो ये वाले एक शनि का जो चिन्ह है, क्या आपको ये मिलना मुश्किल होता है ना? मुश्किल है ना। अब मैं वो 97% वो रेखा बताऊंगा जो कि आपको हाथों में मिलेंगी, ठीक है। अब वो पहले ये उतार लो, ये भी मिल सकती हैं और वो भी हो सकता है। तो सबसे पहले हमने यहां पर देखा एक रेखा ऐसे, एक रेखा ऐसे, ये, या फिर मैंने यहां पर दो रेखा को खड़ी कर दी, ये गुरु का चिन्ह हो गया। Is it right? गुरु का चिन्ह हो गया। अब शनि का चिन्ह में ये, अरे वाह सर ये मिल, ये वाला हम कर सकते हैं शनि, हाँ ये शनि का चिन्ह है, ये शनि का चिन्ह है। सूर्य का चिन्ह ये और ये, यहां पर आप ये वाला चिन्ह भी कर सकते हो, समझ रहे हो। यानी आप बुध पर अगर ये सर्कल देखते हो तो ये बुध का चिन्ह है, कहीं पर भी, कहीं पर भी सर्कल देखते हो ये बुध का चिन्ह है, ये शनि का चिन्ह है। अच्छा सर यहां पर अगर ये स्क्वायर, ये मंगल का है सर, मंगल का और भी तो चिन्ह हो सकते हैं ना, वो, वो भी सर बता दो, जो, जो यहां बनेंगे ट्रायंगल बनेगा, मंगल का है, ये मंगल का है, ये मंगल का है। अच्छा सर, अच्छा अब समझ, ये तो बनते हुए मिलेंगे, हाँ ये मंगल के चिन्ह है, ये मंगल का चिन्ह है, ठीक है सर, ये तो हमें समझ आ रही है। वीनस के, शुक्र के चिन्ह, अब भाई ये वाला तो चिन्ह मिलना मुश्किल है ना भाई, चलो कुछ नहीं होता, मैं आसान तरीका बताता हूँ कि शुक्र के ये दो रेखा ऐसी आड़ी रेखा, दो भी दो रेखा आड़ी खड़ी हो, शुक्र का चिन्ह है। ये या ये, ये इन दोनों में से कोई भी अगर चीज बनी है, ये चंद्र का चिन्ह है। लॉजिक समझो, मैं सारी सारी चीजें आपको समझा कर बता रहा हूं और आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है। आपको इस चीज की समझ आनी चाहिए कि ये कौन-कौन सी रेखाएं कौन-कौन सी चीजों को रिप्रेजेंट करती हैं। राहु का चिन्ह कौन सा होता है सर? देखो राहु का चिन्ह होता है ऐसे घूमा, ऐसे घूमा, ऐसे घूम गया, ये राहु का चिन्ह हो गया। केतु का ऐसे ऐसे ऐसे, ये सर ये रेखाएं तो बनती हैं सर, ये मैं 97% कह रहा हूं ऐसे चिन्ह बनते हैं हाथ में। अब ये चिन्ह क्यों बताए, वो पहले मैंने सिखाया आपको, उसके बाद ये क्यों बताया, कोई लॉजिक होगा सर, आपने जो बताया कुछ तो होगा सर। अब समझ लेते हैं इसका मित्र दोष और इसके दुश्मन।
इसके दुश्मन और मित्र दोष को समझना शुरू करते हैं। हम सबसे पहले गुरु, सर आ, मैं गुरु कहता है मेरे मित्र दोष, मेरे मित्र जो ग्रह है वो कौन है? मेरे मित्र ग्रह मंगल है। गुरु के मित्र ग्रह मंगल है। सर मेरा मित्र ग्रह जो है वो चंद्र है। मेरा मित्र ग्रह जो है वो शनि है। तो गुरु के कौन से हो गए? ये और ये, तीन मित्र ग्रह हो गए गुरु के। तो यानी समझ आया गुरु के मित्र ग्रह का मतलब अभी समझाऊंगा, मंगल, चंद्र और शनि। अब किन से नहीं बनती है गुरु की? जो थोड़ा सा शत्रु होते हैं, शुक्र और बुध। आगे समझ, दूरी बनाकर, दुश्मन नहीं है, बस दूरी बनाकर रखता है ये। अच्छा सर, ये तो हमें अभी समझ आ गया, इसका मतलब भी समझाऊंगा अभी अभी अभी, बस समझते रहो इन चीजों को। सर अब थोड़ा सा शनि के बता दो ना, शनि के मित्र ग्रह, शनि कहता है, शनि कहता है कि मेरे मित्र ग्रह जो है ना वो कौन है, ये इसका चिन्ह बना दिया मैंने। अब इसके मित्र ग्रह जो है बुध, कहता मेरे बुध से ज़्यादा दोस्ती है क्योंकि मैं भी भाग्य रेखा हूँ, वो भी कमा के देता है, मैं भी कमा के देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको तो मानूंगा क्योंकि मैं ना सूर्य पुत्र हूँ, सूर्य से तो नफरत है मुझे, पिताजी से थोड़ी सी, तो मैं नहीं मानता, मैं इस शुक्र और बुध को अच्छा मानता हूँ, मैं इनकी दोस्ती अच्छी है मेरी। अच्छा, मैं ना सूर्य जो है ना इसको जो है ये पसंद नहीं करता हूँ, मैं चंद्र को पसंद नहीं करता हूँ, समझ रहे हो? तो ये कैसे पता लग रहा है हमें? सर मैं मंगल को भी पसंद नहीं करता हूँ, ये अपनी चलाता बहुत है ना, इसलिए मैं नहीं पसंद करता हूँ। गुरु जैसे मेरी ना कोई दुश्मनी नहीं है, मैं इसका समभाव गुरु हूँ, मतलब ये समभाव हूँ, मेरी समांतर ग्रह हूँ मैं इसका, मेरे को इससे कोई मतलब नहीं है, ना मैं इसका बुरा करूँगा ना कुछ करूँगा। ये चीज़ समझ आ गई शनि के लिए। तो हमने गुरु और शनि को समझा। अब मैं जरा सूर्य को समझा देता हूं कि सूर्य जो है, जो उसका क्या है रोल, इसमें क्या आता है, ठीक है, वो देख लेते हैं। देखो सूर्य के मित्र ग्रह कौन से होते हैं? चंद्र, मंगल और गुरु। चंद्र, मंगल, ठीक है। सूर्य के मित्र ग्रह चंद्र है, मंगल है।
ठीक है। अच्छा सर, थोड़ा सा ये भी बता दो कि आ, सर इसमें हम और शत्रु ग्रह या समथिंग ये चीज़ें वो भी तो पता लगे ना, वो भी बता दो आप हमें। तो वो शत्रु ग्रह कौन से हैं सूर्य के? देखो चंद्र मंगल तो हो गए हमारे, गुरु और शुक्र ये शत्रु ग्रह, ठीक है। अब बुध की बात कर लेते हैं। बुध का मित्र ग्रह कौन सा होता है? सूर्य और शुक्र। चंद्र शत्रु है, मंगल शत्रु है, गुरु से समानता है। समझ आ रही है? मेरा आपको ये जो क्यों समझाने का तरीका है वो मैं क्यों बता रहा हूं, उसके पीछे एक रीजन है। अगर आपने इसे समझ लिया ना, आपको पामिस्ट्री आ जाएगी, डेफिनेटली पामिस्ट्री आ जाएगी। शुक्र का जो है मित्र, मित्र कौन है? शुक्र का मित्र कौन है? शुक्र के मित्र जो ग्रह हैं बुध और शनि है, ठीक है। चंद्र जो है शत्रु है, ठीक है, सूर्य शत्रु है और गुरु से समानता रहती है। राहु और केतु के मित्र होते हैं बुध शनि, बुध शनि शुक्र, ठीक है। शत्रु होते हैं सूर्य चंद्र मंगल। लेकिन गुरु जो होता है ना, वो राहु का तो जो है वो मित्र नहीं है, लेकिन केतु उसका हाथ जोड़ता है। बस इस चीज का ध्यान रख लेना। लेकिन अब मैं ये जो जल्दी से खत्म करके क्यों समझा रहा हूं, वो लॉजिक है उसके पीछे। अब आपको पहले वैसे मेरा एक वीडियो बना हुआ है कि कौन से ग्रह जो होते हैं मित्र दोष हैं, वो आप उस पर देख लीजिएगा। लेकिन अब मैं शुरू कर रहा हूं आपको समझाने के लिए कि कैसे समझते हैं। मान के चलो कि आप यहाँ दो रेखा बनी है, तो ये कौन सा, ये गुरु, गुरु का अपना है ना, अपना चिन्ह है ना। लेकिन ये कुंडली में कौन से खाने में है पहले तो ये समझो। ये सेकंड खाने पर है कुंडली के, यानी सेकंड हाउस है। ये लॉजिक समझ लो, ये समझ में आ जाएगा तो आपको समझ आ जाएगा। ये गेम समझ आ गई ना तो सब कुछ समझ आ गई। ये गुरु का अपना चिन्ह तो यहां पर है, लेकिन कुंडली में ये सेकंड हाउस है, कुंडली में सेकंड हाउस है। अब सेकंड हाउस में होता क्या है वो समझ लेते हैं।
भैया अब हम समझते हैं, यहाँ पर हमने पहले समझा ये तो सेकंड हाउस है। भैया फर्स्ट हाउस की बात समझ ले, पहले फर्स्ट हाउस पे समझ लेते हैं। ये सेकंड फर्स्ट हाउस सर आपने ये बोला था, ये सूर्य है, ये फर्स्ट हाउस है, लेकिन मैं तो गुरु की बात कर रहा हूं। गुरु अगर फर्स्ट हाउस, हाउस में बैठा है, यानी यहां दो रेखा आ गई, यहां दो रेखा है, समझते रहना। गुरु जो है ये फर्स्ट, बृहस्पति। अब एस्ट्रोलॉजर बोलते क्या, देखो उनकी लैंग्वेज समझना, वो क्या कहते हैं। देखो यदि बुध अशुभ है, बुध अशुभ है, अब समझते रहना, और शत्रु ग्रह जो है, शत्रु ग्रह, अब ये शत्रु, अब ये देखो एस्ट्रोलॉजी में मैंने क्यों सिखा रहा था आपको यहां पर कि इसके शत्रु ग्रह भी तो पहले भाई, अब सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इसके शत्रु ग्रह कौन से हैं, यानी इसकी जो बनती नहीं है वो किससे नहीं बनती। गुरु की के मित्र अभी मैंने आपको बताया था, मंगल और चंद्र जो हैं और शनि जो हैं, ये क्या हैं, ये इसके दोस्त हैं। शुक्र और बुध इसके शत्रु हैं, शुक्र और बुध इसके शत्रु हैं। पहली बात उन्होंने क्या कह दिया यहां पर कि दो रेखा पहले मैंने बनाई, उन्होंने कहा बुध अशुभ है, यानी बुध में कोई डिफेक्ट है, मान के चलो ये उबर उब, ये ये उब, उभरा हुआ है, या यहां पर कोई ऐसे आड़ी रेखाएं हैं, अशुभ है, समझते रहना। और उसके शत्रु ग्रह, अब मैं यहां पर क्या कह रहा हूं, शत्रु ग्रह द्वितीय, दूसरे में, नौवें में, पांचवें में और बारहवें भाव पर हो। सर ये नौवां कहां पर आया था? यहां पर देखो ये रेखा बनी हुई थी, नौवां ये था, ये लास्ट वाला नौवां था ना। पांचवां क्या था सर? ये था पांचवां। बारहवां कौन सा था सर? बारहवां ये था। देखो रटे रटाई चीजें कितनी जल्दी से समझ आ रही हैं। सर दूसरा कौन सा था? दूसरा यही वाला था, ये जो आपका गुरु था। यानी अब आप समझो कि शत्रु ग्रह, शत्रु ग्रह बुध अशुभ हो गया, शत्रु ग्रह द्वितीय भाव में शत्रु, अब इसका कौन है शत्रु भाई? सर शुक्र है और बुध है। अब ये बुध का चिन्ह और शुक्र का चिन्ह इस पे आ जाए, आड़ी रेखा आ जाए, यानी यहां पर आड़ी रेखा अगर आ गई, दो आड़ी रेखा आ गई या एक सर्कल आ गया, तो ये क्या हुआ, इसका शत्रु ग्रह बन गया। ये शत्रु ग्रह बना नहीं बना? अरे मैं तो एस्ट्रोलॉजर से कहता हूं कि पहले आपको अगर पामिस्ट्री में इंटरेस्ट लेना है ना, तो एडवांस पामिस्ट्री को की नींव को समझना पड़ेगा कि नींव कहलाती किसे है। तो अब इससे वो कहते क्या है, कहते क्या है। देखो मैंने क्या करा, पहले दो रेखाएं बना दी, ठीक है, बुध को मैंने डिस्टर्ब कर दिया, उसमें जाली बना दी, उसमें उसमें कांटा बना दिया, उसमें मैंने हर चीज जो है उसे अशुभ कर दिया।
मैंने यहाँ पर ये चिन्ह बनाने शुरू कर दिए, ठीक है, समझते रहो। मैंने उसका क्या बुध को अशुभ कर दिया, शत्रु ग्रह द्वितीय भाग में, नौवे में, अब नौवे में यहाँ पर है, अब यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, शत्रु ग्रह, शत्रु ग्रह अब मैं यहाँ पर डाल रहा हूं, इसके यहाँ पर आड़ी रेखा डाल रहा हूं, यहाँ पे सर्कल डाल रहा हूं, समझते रहो। नौवे में, पांचवें में, पांचवें का मतलब ये वाली जो रेखा आती है यहां पर, बारहवें में यहां पर, मैं यहां पर भी कोई डिस्टरबेंस डालूंगा, डेफिनेटली डालूंगा। अब यहां पे सर्कल आ जाता है, ओ सर सर्कल आता है तो यहां तो बहुत मुसीबत लाता है, बहुत मुसीबत लाता है। यहां की आड़ी रेखा जो है, यहां पर, यहां पर सर्कल, ये दो आड़ी रेखा, ये तो सर बहुत नुकसान देगी यहां पर। ओहो, यानी इस एरिया पर अगर सर्कल और स्क्वायर आता है तो वो क्या करेगा, अगर यहां ट्रायंगल्स बने हैं, अगर उनकी ब्रांचेस इस पर टच है, और अगर ये चीज है तो क्या कहते हैं, जो व्यक्ति होता है वो ज्यादा पढ़ाई नहीं कर पाता है, परिवार में उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाता है। और यदि शनि पांचवें घर में है, अब शनि पांचवें घर में है, शनि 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 पांच, पांचवा घर क्या है, शनि का चिन्ह क्या है सर, शनि का चिन्ह ये है। पांचवा घर कौन सा है, यहां पर, यहां पर ये, यहां पांचवें घर में है, तो बच्चे अस्वस्थ रहेंगे। शनि अगर नौवें भाव में है, अब यहां पर यह नौवां भाव है, यहां पर एक क्रॉस का निशान लगा दिया, एक भाग्य रेखा आ रही थी, इस पर क्रॉस का निशान लगा दिया, तो वह अस्वस्थ रहेगा। राहु आठवें भाव में है, अरे बाप रे यार, राहु आठवां, आठवां भाव कौन सा बोला था सर, ये मंगल का बोला था, जहां पे आपने स्क्वायर बताया था। अब यहां राहु का चिन्ह लगा दो ना, यहां राहु का चिन्ह ऐसे बना दो ना, या यहां जाली बना दो ना, ये लो, ये भी तो है राहु का। आठवें भाव पर आ गया तो पिता की मृत्यु हार्ट अटैक से या अस्थमा के कारण होती है। चालीस साल के बाद आंखों की रोशनी खराब हो जाएगी, पैर की संबंधित समस्याएं रहेंगी। ग्यारहवें भाव पर सूर्य को डाल दो, ग्यारहवां भाव सूर्य, ये ये सूर्य, इसका चिन्ह, ग्यारहवां भाव ये रहा था, यहां डाल दो, ये लो। ग्यारहवें भाव पर सूर्य और बुध का संयोजन कर दो, यहां पर बुध का भी संयोजन कर रहा हूं, यहां पर यह रेखा है या सर्कल, यहां पर दोनों का मैंने मिलाप कर दिया। अदालती कार्यवाहों में यानी इस वाली जगह पर अगर चीजें हैं, अगर ये बना हुआ है तो अदालती कार्यवाह मामलों में धन की कमी होगी। ये आया ट्रायंगल्स में, इसलिए मेरे कभी भी एनालिसिस में ट्रायंगल की इंपॉर्टेंस को मैं जीरो मानता हूं। क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं है।
यदि शनि और सूर्य चंद्रमा मंगल के साथ अशुभ घर में हैं, अब ये क्यों मुश्किल है एडवांस पामिस्ट्री? क्यों आपके तोते उड़ रहे हैं? क्यों तोते उड़ रहे हैं? अरे तोते नहीं उड़ने चाहिए, एक लेमैन भाषा में बता रहा हूं आपको, तो उस पर स्टडी करनी है। इतना आसान तरीका बताया है आपको, इतना आसान तरीका बताया है, क्या बढ़िया तरीके से वही चिन्ह रिफ्लेक्ट होके जहां जहां जाएंगे। ये एक नमूना बताया है मैंने फर्स्ट हाउस का, देखो फर्स्ट हाउस का। भैया अब वो लोग क्या कहते हैं, एस्ट्रोलॉजर क्या कहते हैं, मैंने कहा सेकंड हाउस, सेकंड हाउस की बात कर रहा हूं अब मैं। गुरु सेकंड हाउस, ये सेकंड हाउस है, इसमें दो रेखा मैंने बना दी, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसका जो है गलत भी तो चीजें बता रहा हूं ना, गलत चीजें समझो। देखो वो लोग कहते हैं यदि शनि दसवें भाव पर है और बुध आठवें भाव पर है तो उसे धन खराब और सेहत खराब और जेल का जेल जाना पड़ सकता है। अब शनि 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 दसवें भाव पर, शनि का निशान ये था, दसवां भाव यही आए, अपना ही है, इसका अपना ये है भाई, ये दसवां था ना, शनि दसवें भाव पर, तो ये यहां पर ये चिन्ह है, समझते रहो। शनि दसवें भाव, बुध अष्टम भाव पर, बुध, बुध क्या है, बुध ये रहा अष्टम, अष्टम क्या था हमारा, यहां पर ये जो जहां हमने स्क्वायर बनाया था मंगल का, यहां पर मैं सर्कल कर देता हूं, मैं सर्कल कर देता हूं, तो उसे धन खराब, सेहत खराब, जेल का नुकसान उठाना पड़ेगा। बुध सातवें स्थान पर है, बुध ये सातवां स्थान है, यहीं पर अपना बुध का निशान, अरे बड़ा, यहां पर क्या है, ये यहां पर क्या होगा, दूसरों से ईर्ष्या रखेगा। उस कंडीशन में जब दो रेखाएं यहां पर हो, लॉजिक समझो, मैं आपको कुछ नहीं कह रहा, मैं तो आपको वो चीजें सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि कैसे है, कैसे होता है पैसा कमाने का। ये यहां पर वो क्या कहते हैं, अगर जो है सेकंड हाउस में होता है ना, तो वो क्या होता है, बेनिफिट कैसे करवाता है, विषय में ये ऐसा व्यक्ति जो है पैसा कमाता है, लेकिन कंडीशन ये है कि वो सेवाभावी होना चाहिए, दान देता रहना चाहिए, तो उसकी संपत्ति में वृद्धि होगी।
पिता के धन में लाभ होगा, लेकिन उसकी आर्थिक स्थिति में पैसे और खर्चे बढ़ते रहेंगे। ये भाई मैं एस्ट्रोलॉजी की बात कर रहा हूं यहां पर, कैसे उसे मैच करने का तरीका सिखा रहा हूं, वो ये ये एडवांस पामिस्ट्री है, ये एडवांस एडवांस पामिस्ट्री है। यदि शनि दूसरे भाव में और बृहस्पति के साथ है तो उच्च शिक्षा प्राप्त करेगा। देखो कितना आसान तरीके, शनि दूसरे भाव में, शनि की रेखा दूसरे भाव में ला दो, शनि की रेखा यहां पर ले आओ, यहां तो नुकसान है ही नहीं ना इसका। ये गुरु कोई नुकसान नहीं दे सकता। शनि का जो है मित्र, इसका सम, समांतर है, ये समांतर है, ठीक है। बृहस्पति के साथ हो, बृहस्पति के साथ है, बृहस्पति के साथ ही कर दिया ना मैंने, तो उच्च शिक्षा, साहसी होगा। शनि बारहवें स्थान में है और यदि राहु शुभ है, देखो शनि बारहवें स्थान में, बारहवां स्थान कौन सा है? ये शनि बारहवें स्थान में है और इसके साथ राहु इसका अच्छा है, बढ़िया, तो इसकी लाइफ में तरक्की निश्चित है। ओहो, अब समझ में आ रही है ये क्यों मैंने कहा कि मैं ट्रेलर देना चाह रहा हूं, नींव रखना चाह रहा हूं, एडवांस पामिस्ट्री की बहुत अच्छे ढंग से समझा रहा हूं, एक बच्चा भी समझ लेगा इंटरेस्ट। और जिन लोगों को एस्ट्रोलॉजी और पामिस्ट्री में समानता नहीं दिखती ना, तो palmistry healer समानता है और जबरदस्त समानता है, समानता है, लेकिन एडवांस पामिस्ट्री है, यहां पर दिमाग जो है ना दौड़ाना पड़ेगा, दौड़ाना पड़ेगा, तभी आप इन चीजों को समझ पाओगे, नहीं तो नहीं समझ पाओगे। इन ये क्यों वहां पर बोलते हैं, एस्ट्रोलॉजर क्यों बोलता है, नहीं नहीं नहीं, ऐसा है जब शनि बारहवें घर में होगा ना तभी होगा, और उसके साथ जो है ना वो जो है जो साथ में जो है क्या होना चाहिए, राहु शुभ का होना चाहिए, तभी उसकी जिंदगी सही रहेगी। तो वो क्यों बारहवां भाव वहां पर पता होना चाहिए कौन सा साइन क्या है। भाई ये क्या है, ये ये ग्यारहवां है, ये बारहवां है। मैं देखो कैसे आपको, इसमें कोई रटने वाली बात क्या है, एक दो तीन चार, ये क्या है, ये पाँच, ये क्या है छः, ये क्या है सात, ये क्या है आठ, ये क्या है नौ, ये क्या है दस, ये क्या है ग्यारह, ये क्या है बारह, कैसे रटे हुए हैं, क्या कोई भूल सकता है आपको? आपको पता है यहाँ पर क्या चीजें रोटेशंस पर आ रही हैं, इनका आपको चिन्ह मालूम है, यहाँ पर चिन्ह कौन कौन से आ रहे हैं, एक सेकंड में पता लग जाएगा कि कौन सी क्या चीजें चल रही हैं यहाँ पर, एक सेकंड में पता लग जाएगा यहां पर कि कौन कौन सी चीजें यहां पर चल रही हैं। ठीक है, लो लो क्या है यहां पर, ये लो ये लो ये लो, क्या है, क्या है ये? यानी ये सारे चिन्ह उसी के हैं, इसलिए मैं बनाए जा रहा हूं। ये लो, ऐसे करते हैं। मैं इसलिए एडवांस पामिस्ट्री और रिवर्स पामिस्ट्री सिखाया, आप लोगों के ना दिमाग खराब हो जाएगा, इसलिए मैं बहुत अच्छे ढंग से सिखाता हूँ, सीखो। ये एक नमूना दिखा रहा था उन पाम रीडर के लिए और उन एस्ट्रोलॉजर के लिए जो कहते हैं कि एस्ट्रोलॉजी में और पामिस्ट्री में समानता नहीं है। बिल्कुल एग्जैक्ट है, एग्जैक्ट। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।